तो रिसेंट टाइम में तुमने काफी सारे ऐसे प्रोफेशनल्स को देखा होगा जो कंटेंट क्रिएशन के बिजनेस में उतर रहे हैं। सीए रचना रनाडे मैम जो है वो बेस्ट एग्जांपल है तुम्हारे लिए। फिर एक सीए को मैंने देखा था जिन्होंने फॉर्च्यूनर के बारे में काफी अच्छा एक्सप्लेन किया था कि इंडिया में फॉर्च्यूनर इतनी महंगी क्यों है, काफी नॉलेजेबल कंटेंट था। फिर काफी सारे लॉयर्स हैं, आज उनका खुद का एक चैनल है। काफी सारे ऐसे फाइनेंशियल एडवाइजर्स हैं जिनके खुद के चैनल्स हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि ये सारे के सारे लोग आज content creation के बिजनेस में उतर रहे हैं? सिंपल सा आंसर है, क्योंकि पैसा है। अब तुम भी ये सोच रहे होगे कि मेरे को भी Content Creator बनना है, लेकिन घर वाले अलाउ नहीं करते, या आ, घर वाले अलाउ करेंगे भी तो फाइनेंसेस अच्छे खासे लगेंगे, कैमरा कहाँ से आएगा, माइक कहाँ से आएगा, फिर उसके बाद मेरे पास ऐसा रूम नहीं है जहाँ पे मैं कंटेंट शूट कर सकूँ अपना, मेरे पास कोई स्क्रिप्ट राइटर नहीं है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। तो आज मैं हर एक चीज़ को डिटेल में डिस्कस करूंगा, क्योंकि तुम में से जितने लोग भी क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम देने वाले हो या फिर इस साल सीयूईटी वगैरह दिया था और तुम ड्रॉप आउट हो, ये वीडियो तुम्हारे लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि मैं तुम्हें सिखाने वाला हूं वो सीक्रेट्स कि as a fresher how you can be a content creator and you can start earning as well as a fresher content creator. तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि तुम्हारा विजन क्या है। देखो यार, काफी सारे ऐसे घर होते हैं जिनको अपन इग्नोर नहीं कर सकते, जहां पे कॉलेज में जाना जरूरी है, जहां पे मम्मी पापा ये पुश नहीं करेंगे कि तुम ड्रॉप आउट ले लो और सीधे content creation में लग जाओ। हर कोई पेरेंट्स इतने अंडरस्टैंडिंग नहीं होते हैं। यहां पे तुम्हें ट्वेल्थ बोर्ड का रिजल्ट भी लाना है, तुम्हें सीयूईटी का रिजल्ट भी लाना है, तुम्हें तुम्हारे कॉलेज रिजल्ट्स भी लेके आने हैं, एंड तब तुम्हें जाके अपना साथ में पैशन भी फॉलो करना है। एंड तब तुम्हें लगने लगता है कि शायद मेरे लिए content creation नहीं है। बट फिर दिमाग में आता है कि मैंने देखा है कुछ ऐसे कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो अपना कंटेंट पुश कर रहे हैं यूट्यूब पे, एंड मैं उससे बेटर कर सकता हूं। वो अंदर से फील आता है ना कि I can be that content creator, इसके मिलियन में व्यूज आ रहे हैं, इसके अच्छे खासे सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन फिर भी मुझे अंदर से लगता है कि मैं इससे अच्छा कर सकता हूं। दिक्कत क्या है, माँ बाप साथ नहीं देते। तो यहां पे तुम अपना सीयूईटी दो, तुम अपना ट्वेल्थ बोर्ड बहुत अच्छा करो, तुम अपने कॉलेज के रिजल्ट्स लेके आते रहो, एंड साथ साथ में content creation भी चालू कर दो, क्योंकि अगर इतने सारे प्रोफेशनल्स आज content creation में आ रहे हैं तो कोई तो बात होगी। अब तुम्हारे दिमाग में नेक्स्ट बात आती है, ठीक है भैया आप बोल रहे हो ना content creation चालू तो करेंगे, चाहे हम ड्रॉप आउट हो, चाहे हम ट्वेल्थ बोर्ड में हो, हम सोचेंगे हम content creation कर सकते हैं। तो क्या आज से करना चालू कर दें? नहीं, आज तुम्हारा मेन फोकस तुम्हारा ट्वेल्थ बोर्ड है, तुम्हारा सीयूईटी है, अभी उस पर ध्यान दो। लेकिन ये कुछ ऐसे एक्स फैक्टर्स हैं जो तुम्हारे दिमाग में होने चाहिए, जो तुम्हें डिफाइन कर देंगे कि क्या वाकई में तुम वो Content Creator बन सकते हो। सबसे पहली चीज content creation में आती है कंसिस्टेंसी। क्या तुम उतने कंसिस्टेंट हो पाओगे? आज अगर मैं तुमसे पूछता हूं कि तुम्हारा कोई पैशन है, तुम्हारा कोई स्किल सेट है, तो क्या तुम उसमें घंटों टाइम दे सकते हो? मैं तुमसे बोलता हूं बेटा आठ आठ दस दस बारह बारह घंटे देने पड़ते हैं, कोई ब्रेक नहीं होता, जॉब तो फिर भी आठ से नौ घंटे की हो जाती है, ये चौबीस घंटे का काम है, क्या तुम उतना टाइम दे सकते हो? तुम बोलोगे हाँ भैया, तो फिर तुम्हारे लिए है, तुम Content Creator तब बन सकते हो। लेकिन अभी भी और फैक्टर्स हैं जो तुम्हें ध्यान में रखने हैं। पॉइंट नंबर टू आता है क्वालिटी कंटेंट। अब तुम्हें पता है क्या लगेगा भैया, क्वालिटी कंटेंट का मतलब क्या हुआ? कंटेंट बस शूट करके डालनी तो है, कैमरा चालू किया, कंटेंट शूट किया, डाल दिया, यही तो आप बोलना चाह रहे होगे। मैं कहा नहीं भाई, इतना आसान नहीं है क्वालिटी कंटेंट बनाना।
जो YouTube पे तुम एक वीडियो देखते हो शायद 12 से 15 मिनट का, तुम्हें लगता होगा बहुत आसान है, बढ़िया सा बैकग्राउंड बनाया और शूट कर लिया, उसके पीछे एक एक हफ्ते की पूरी प्रैक्टिस, पूरी तैयारी रहती है। ऐसा नहीं होता कि कोई कैमरे के सामने आया और बोल के चला गया, नहीं, प्रॉपर स्क्रिप्ट राइटिंग की जाती है, प्रॉपर प्रेजेंटेशन लिया जाता है, कौन से वीडियोस यूज होंगे, कैसा ऑडियो यूज होगा, कैसे डिजाइनिंग की जाएगी, ये बहुत कुछ उसके अंदर इन्वॉल्व होता है। तो तुमने जो 12 मिनट का एक वीडियो देखा, उसके पीछे एक हफ्ते की मेहनत, क्या तुम वो एक हफ्ते की मेहनत मात्र 12 मिनट के वीडियो के लिए करोगे? क्या वो क्वालिटी कंटेंट बनाओगे? अगर हाँ तो तुम content creator बन सकते हो। अगर नहीं, तुम्हें लगता है कि यार इतनी मेहनत तो नहीं होगी कि एक वीडियो बनाने के लिए एक हफ्ता डेडिकेट करना, तो फिर तुम content creator नहीं बन सकते। Because again अगर तुमने एक वीडियो बना लिया तो तुम कंसिस्टेंट नहीं हो पाओगे, अगर तुम्हारे माइंडसेट में वो दिमाग में बैठी हुई चीज नहीं है कि I have to be consistent plus I have to make a quality content as well. Now next आता है don't fear to stand out. अब तुम्हारे साथ क्या होगा, तुम किसी का वीडियो देखोगे, मान लो तुमने ध्रुव राठी का वीडियो देखा, तुम्हें लगा कि तुम्हें वैसा कंटेंट बनाना है एंड तुमने शुरू कर दिया वैसा कंटेंट बनाना because तुम्हें लगता है कि वो चलता है, वो पॉपुलर है, ट्रेंडिंग है। होगा क्या, हाँ शुरुआत में कुछ व्यूअरशिप आएगी, बट because तुम अपने आप में यूनिक नहीं हो, तुम अपने आप में डिफरेंट नहीं हो, तुम किसी का कॉपी करके बना रहे हो, वो व्यूअरशिप धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। अगर तुम्हें किसी को एज अ व्यूअर बांध के रखना है तो उसके लिए तुम्हारा कंटेंट भी यूनिक होना चाहिए। You have to stand out. और स्टैंड आउट का मतलब ये नहीं है कि कुछ भी कंटेंट बना दो, स्टैंड आउट का मतलब ये है कि कई बार अगर 50% कमेंट्स ऐसे आ रहे हैं कि नहीं यार मजा नहीं आ रहा है, you still have to try for certain period of time. हाँ उसके बाद चेंज कर दो अगर मजा नहीं आ रहा है तुम्हारे व्यूअर्स को, लेकिन still you have to try out अगर इवन तुम्हारे कमेंट्स उतने पॉजिटिव नहीं आ रहे हैं। This is the biggest problem of content creation कि हम कई बार बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होके वो करना चालू कर देते हैं जो चल रहा है, जिसके बारे में तारीफें मिल रही हैं, एंड खुद को चैलेंज करना बंद कर देते हैं कि कुछ ऐसा भी करें जिसके बारे में थोड़ा क्रिटिसिज्म भी आ रहा हो। And that is fair criticism. ऐसा नहीं है कि कोई आपको सिर्फ नेगेटिव ही बोलना चाहता है, वो बताना चाहता है कि कुछ और अच्छा कर सकते हो। तो वो चीज करना तुम्हारे लिए जरूरी है कंटेंट क्रिएशन में। तो please don't fear to stand out. करना पड़ेगा ऐसा कुछ तो अपने आप को ये मत सोचना कि नहीं मैं ऐसा कुछ ट्राई नहीं करूंगा। अगर ऐसा है then you are not a creator. ये चीज होना मैंडेटरी है। Then आता है learning is a long process. Learning का मतलब क्या है? आज अगर तुमने कंटेंट क्रिएशन चालू किया तो तुम्हारे दिमाग में क्या है, मैं तो सीख गया, मेरे को वीडियो एडिटिंग भी आ गई, मेरे को साउंड डिजाइनिंग भी आ गई, मेरे को मालूम भी है कौन सा कंटेंट चल रहा है, मेरे स्किल सेट भी डेवलप हो गए, अब मुझे अपने आप को ग्रो करना, इवॉल्व करना जरूरी नहीं है। बिल्कुल गलत। यूट्यूब का एल्गोरिदम ले लो, फेसबुक का एल्गोरिदम ले लो, ट्विच पे अगर तुम लाइव स्ट्रीम करते हो, अगर खुद तुम गेमर बनना चाहते हो, इनका algorithm time to time change हो रहा है। तुमने इंस्टाग्राम को देखा होगा, तुमने स्नैपचैट को देखा होगा, कैसे पूरा का पूरा एल्गोरिदम चेंज होना चालू हो गया। इंस्टाग्राम पे एक टाइम पे तुम फोटोज पोस्ट करते थे, आज के टाइम पे तुम रील्स बनाते हो। ये क्यों हो रहा है? यूट्यूब पे तुम डिटेल्ड वीडियोस बनाते थे, आज के टाइम पे यूट्यूब पे शॉर्ट्स बनाए जाते हैं। Why this is happening? Just because of one reason, algorithm change हो रहा है, लोगों का टेस्ट चेंज हो रहा है। तो तुम्हारे लिए लर्निंग एक बहुत लंबा प्रोसेस बन जाता है। तुम ऐसा नहीं कह सकते कि जो तुमने स्टैंडर्ड कंटेंट बना लिया तुम उसी नीश में रह जाओगे, तुम्हें अपने आप को ग्रो करना पड़ेगा। एंड जब तुम ये सब कर लोगे तो तुम्हारे दिमाग में आएगा कि एक बात बताओ, इतनी मेहनत के बाद मैं पैसा कमा पाऊंगा?
You always seek a source of earning कि मेरे पास पैसा कैसे आएगा भैया, मैं तो अभी फ्रेशर हूं, एकदम नया नया कंटेंट क्रिएशन चालू करूंगा, ये सब मैंने किया ना, मैंने देख लिया मेरे अंदर एक्स फैक्टर है, मेरे को पैसा कमाना है। तो पहले मैं लॉन्ग रन तो मैं बताऊंगा कि तुम पैसा कैसे कमा सकते हो, फिर मैं शॉर्ट रन की बात करूंगा कि अभी से तुम कैसे स्टार्ट कर पाओगे, because YouTube पे from the very first day तो तुम पैसा नहीं कमा पाओगे, बट तुम्हें चाहिए है क्योंकि घर से पैसा नहीं मांग सकते। मुझे कैमरा चाहिए डेढ़ लाख का, मुझे बीस हज़ार का माइक चाहिए, मुझे साउंड प्रूफिंग करानी है जिसमें अगेन बीस पच्चीस हज़ार रुपए लगेंगे। I need to have a laptop जिसके अंदर मैं एडिटिंग करूंगा, then मेरे को सॉफ्टवेयर भी शायद खरीदना पड़ सकता है। इतना पैसा मांगोगे तो घर वाले बोलेंगे बेटा कॉलेज कर ले, जॉब कर ले, पैसा कमा ले, फिर तू खुद कर लेना तेरे को जो करना है। तो तो तुम्हारे तीन साल तो वेस्ट हो जाएंगे ना उतना वेट करते करते, तुम्हारी जॉब लगेगी, उसके बाद तुम कंटेंट क्रिएशन थोड़ा ना कर पाओगे, तुम्हें तुम्हारी लाइफ भी देखनी है। तो ये तीन साल को वैल्यूएबल बनाने के लिए तुम्हारे हाथ में पहले दिन से पैसा होना जरूरी है अगर तुम कंटेंट क्रिएशन को लेकर सीरियस हो। तो पहले बात करते हैं कि लॉन्ग रन में तुम कैसे पैसा कमा सकते हो। देखो यार, तुम्हारे लिए पैसा कमाना क्यों जरूरी है, तुम्हारे लिए मोटिवेशन है, तुम्हें कमिटेड रखता है तुम्हारे गोल्स के लिए, और तुम इंडिपेंडेंट हो जाते हो। ये तीन चीजें मेन फैक्टर है। मोटिवेशन क्यों आता है मैं लिटरली बता दूं, जिस दिन तुम्हारी जेब में पैसा आना चालू होगा, तुम्हारी मेहनत का तुम्हारे को अलग ही एक, एक एड्रेनलिन रश मिलेगा, एक अलग ही फील आएगा कि मैं अब यही करूंगा, मेरे को मालूम है मैंने सीख कर एंजॉय करके पैसा कमाना सीख लिया है, अब मैं इसको नहीं छोड़ सकता। मतलब मैं कैसे बताऊं, ये एक ऐसा ट्रांजिशन फेस होता है तीन साल में कॉलेज के। मैं तभी बोलता हूं कि don't try it with a job, try it with your college life, because इस टाइम पे अगर तुम्हें वो एड्रेनलिन रश मिल रहा है, तुम्हें वो मजा आ रहा है कि यार कितना एंजॉय किया मैंने, मजा आया, दिन रात जगा, कॉफी पी पी के जगा, लेकिन फिर भी जब वो वीडियो गया और चार लोगों ने तारीफ की, मजा आ गया। और उसके बाद जब उससे पैसा कमाने को भी मिल रहा है तो इससे अच्छी बात ही नहीं हो सकती। अगर तुम्हें वो सब फील आता है ना तो वो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन है। और फिर तुम वो रेगुलर लाइफ में नहीं जा सकते जहां तुम एक सैलरीड एम्प्लॉय बन सको। फिर आता है कमिटेड टुवर्ड्स your goal. मैंने बोला ना, जेब में एक बार पैसा आने दो, तुम्हारी मेहनत का पैसा आने दो जो तुमने खुद से कमाया है, वो तुम्हें उस लेवल पे कमिटेड रखेगा ना कि तुम्हें कोई अच्छी पार्टी करने में मजा नहीं आएगा, फ्रेशर में मजा नहीं आएगा, फेयरवेल में मजा नहीं आएगा, तुम्हें सिर्फ एक चीज में मजा आएगा, मेरे को मेरा कंटेंट बनाने दो। कंटेंट क्रिएशन इतना एडिक्टिव है और तुम इंडिपेंडेंट हो जाओगे। तुम्हें नया आईफोन लेना है, तुम्हें घर वालों से नहीं मांगना पड़ेगा, तुम खुद के पैसे से लेके आ सकते हो। बट बहुत बड़ा बट है इसके पीछे, है ना। Source of earning long run में होती कौन सी है भैया, पहले वो बता दो। ठीक है, यहां से चालू करें, नंबर वन से, कहां गया ये रहा। हाँ तो भैया सबसे पहले अगर तुम एक अच्छे content Creator बनते हो, तुम शुरुआत में अपने आप को रिस्ट्रिक्टेड रखते हो, तुम किसी एवी एवी ब्रांड से कोलैबोरेट नहीं करते हो, लॉन्ग रन में कोलैबोरेशन करना चालू करते हो, you will have a very good brand collaborations. बहुत अच्छे अच्छे कोलैबोरेशंस तुम्हें मिलेंगे जहां तुम बहुत हेवीली अर्न कर सकते हो। And you need not to be on YouTube, तुम इंस्टाग्राम से भी कर सकते हो, तुम फेसबुक से भी कर सकते हो, तुम कहीं से भी कमा सकते हो। फिर then comes sponsorships, तुम्हारे रेगुलर वीडियोस को स्पॉन्सर करने के लिए मिल जाएंगे कि भैया हम स्पॉन्सर कर रहे हैं, आप तो बस हमारा नाम एक ले देना, उससे भी काम हो जाएगा, वो स्पॉन्सरशिप तुम्हें मिलना चालू हो जाएगी।
मर्चेंडाइजिंग, मर्चेंडाइज तुम अपनी बेच सकते हो, अपनी टी शर्ट्स बना सकते हो, मग्स बना सकते हो, बॉटल्स बना के बेच सकते हो। फिर आ जाता है अफिलिएट लिंक्स, तुम अमेजन पे जाके अपना एफिलिएट लिंक बना सकते हो जहां पे अगर कोई भी प्रोडक्ट बिकेगा तो उसका सर्टेन कमीशन तुम्हारे पास आएगा। बेस्ट पैसिव अर्निंग है तुम्हारी। उसके बाद अगर तुम अपने आप को आउटग्रो कर लेते हो, एक टाइम पे तुम उस लेवल पे पहुंच जाते हो जहां तुम वही content creator हो जो तुम बनना चाहते थे और बाकी लोग तुमसे पीछे रह गए because तुम जानते थे कि तुम्हारा विजन क्या था, तो तुम वहां पहुंच चुके हो। तो ऐसे टाइम पे तुम दूसरों को सिखाना चालू कर सकते हो, तुम अपने courses लॉन्च कर सकते हो एंड तुम अच्छा खासा उससे भी अर्न कर सकते हो। बट तुम्हारे दिमाग में तो यही आ रहा होगा ना, भैया मेरे को तो अभी से अर्न करना है। देखो यार, मैं तुम्हें बहुत ऑनेस्टली बताऊंगा, अगर तुम्हें आज से पहले दिन से contentcreation करते हुए पैसा कमाना है, अपना मोबाइल फोन पकड़ो, घर वालों से सिर्फ एक चीज मांगो, एक अच्छा सा मोबाइल दिलवा दो। तुम्हें माइक भी खरीदने की जरूरत नहीं है, बढ़िया कपड़ा वपड़ा चादर वादर टांग लो कमरे में, एक सिंपल तरीके से, सिंपल सॉर्टेड तरीके से contentcreation चालू कर दो। सबसे ज्यादा अगर किसी चीज की डिमांड होती है ना contentcreation में, तो वो होता है तुम्हारा डेडिकेशन लेवल। एक सिंपल मोबाइल फोन से भी वो चालू किया जा सकता है, तुम्हारे पास एक्सपेंसिव गैजेट्स होने की जरूरत नहीं है। एक मोबाइल फोन तुम्हारे लिए आज वो काम कर सकता है जिसमें तुम एडिटिंग भी कर सकते हो, जिसमें तुम वीडियोस भी बना सकते हो और पोस्ट कर सकते हो। या तो तुम यूट्यूब के लिए रुक सकते हो कि तुम्हें वहां से धीरे धीरे अर्निंग चालू होगी, फेसबुक से अर्निंग चालू होगी, इंस्टाग्राम से अर्निंग चालू होगी, या फिर आज के लिए अगर तुम्हें मेरे से हेल्प चाहिए तो मैं तुम्हें बता देता हूं सोर्स ऑफ अर्निंग, ताकि तुम आज से एज अ फ्रेशर अर्निंग चालू कर सको। ना होता क्या है, इंडिया में ऐसे कुछ प्लेटफॉर्म्स के बारे में बच्चों को पता नहीं होता है and that is the reason वो सोच के भी contentcreation में नहीं उतर पाते। तो मैं तुम्हें एक ऐप बता रहा हूं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, एक बार जाके चेकआउट जरूर करना, जिसका नाम है Rigi ऐप। अब ये Rigi ऐप तुम्हें कहां हेल्प कर सकती है? जब तक तुम्हारे यूट्यूब आवर्स कंप्लीट नहीं होते, जहां से वहां से अर्निंग चालू नहीं होती है, या फिर तुम्हारे कोई और सोर्स ऑफ अर्निंग चालू नहीं होती है, तो ये Rigi ऐप के थ्रू तुम एक्सक्लूसिव कंटेंट वहां पे डाल के अर्न कर सकते हो। वहां पे क्योंकि पेड courses तुम अपने बना सकते हो या तुम्हारा पेड कंटेंट बन सकता है, जहां पे जो व्यूअर देखेगा वो उसके लिए पैसा देगा एंड तुम बेयर मिनिमम अमाउंट के साथ चालू कर सकते हो। फायदा क्या होगा, एक तो तुम्हारा डेडिकेटेड व्यूअरशिप चालू हो जाएगी, वो डेडिकेटेड व्यूअर है वो पैसा देके तुम्हारा वीडियो देखने को तैयार है, तो सोचो तुम्हारे लिए कितना एडवांटेज है। एक तो तुम अर्निंग कर पा रहे हो और तुम्हारी डेडिकेटेड व्यूअरशिप आ रही है, डेडिकेटेड सब्सक्राइबर बेस आ रहा है। पहला फायदा मैंने तुम्हें बता दिया। नाउ काफी सारे ऐसे लोग होते हैं जो 1-to-1 interaction चाहते हैं तुमसे, तुम्हारे व्यूअर्स चाहते हैं तुमसे बात करना, तुम्हें आइडियल मानते हैं, देखते हैं कि इसने कॉलेज लाइफ में अपना खुद का कुछ करना चालू किया है, तो वो तुमसे बात करना चाहते हैं, तो WhatsApp ग्रुप में एंटर होना चाहते हैं, टेलीग्राम ग्रुप्स में एंटर होना चाहते हैं तुम्हारे, तुम उनको भी पेड कर सकते हो Rigi ऐप के थ्रू। तो हुआ क्या, तुमने अपना पूरा एक बिजनेस Rigi ऐप के आसपास बना दिया और उस बिजनेस को तुम एक्सपैंड करने लगे। अब जब तुम्हारा यूट्यूब तुम्हें लेके आके देगा सब्सक्राइबर बेस और तुम वहां पे बताओगे कि यार मैं Rigi ऐप पे भी हूं जहां मैं पेड कंटेंट भी चलाता हूं, तो वहां पे तुम्हें फायदा ही होगा। प्लस तुम अपने आप को एक्सपैंड कर पाओगे, सोर्सेज ऑफ इनकम को एक्सपैंड कर पाओगे। अब चाहे तुम इंस्टाग्राम पे डाल रहे हो, तुम अपना एक जैसे अफिलिएट लिंक की मैंने बात की, वहां पे पिन कर दो कि Rigi ऐप पे आ जाओ, मेरा पेड कंटेंट भी है, मेरे से पर्सनली WhatsApp ग्रुप पे भी कनेक्ट हो सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप पे भी कनेक्ट हो सकते हो। यहां पे एज अ फ्रेशर तुम्हें contentcreation में बहुत हेल्प मिलेगी in terms of your finances. Now एक चीज ध्यान रखना, मैंने तुम्हें कोई शॉर्टकट यहाँ पे नहीं बताया है, ये वो सोर्स ऑफ इनकम है जो तुम्हें सपोर्ट करेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में कोई अगर एक चीज तुम्हें लेके जा सकती है बहुत आगे बहुत ऊपर, तो वो तुम्हारा कंटेंट ही है। बस ये कुछ छोटी मोटी चीजें हैं जो मेरा मकसद है तुम्हें बताना, मेरा काम है तुम्हें बताना, सो that तुम अपनी जर्नी एटलीस्ट शुरू तो कर सको। अब पूछो कि भैया आपने Rigi ऐप ही क्यों बोला, कोई और ऐप नहीं है? नहीं है, that is the reason. And वो तो मुझे पता था इसलिए मैंने तुम्हें बता दिया, क्योंकि मैं भी स्ट्रगल करता था जब मेरी स्टार्टिंग स्टेज थी। प्लस तुम्हें यहाँ पे एक फ़ायदा और हो जाएगा कि अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम है, you need guidance, तो तुम्हें वो भी मिल जाएगा 24/7, तुम्हारे पास सपोर्ट भी है उसमें। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि एक बार ट्राई आउट जरूर करना, हो सकता है कि तुम्हारे लिए बहुत बड़ी हेल्प हो जाए एंड तुम्हारी contentcreation की जर्नी को ये किक स्टार्ट कर दे। अल्टीमेटली यूट्यूब पे तुम्हारी प्रेजेंस इंपॉर्टेंट है, इंस्टाग्राम पे तुम्हारी प्रेजेंस इंपॉर्टेंट है, ये कुछ सोर्सेज हैं। आगे आने वाले टाइम में मैं तुम्हें बहुत सारी, अ, एडिटिंग वीडियोस के बारे में एंड कैमरास के बारे में बताऊंगा कि कैसे तुम अपने आप को अपग्रेड कर सकते हो। लेकिन अभी के लिए जान लो कि सबसे important before earning what matters to you is कि तुम्हारे पास वो एक्स फैक्टर है या नहीं है अबाउट द contentcreation. तो अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। मेरा मकसद सिर्फ ये था कि आज तुम्हें ये सिखाना कि बहुत सारे लोग contentcreation में उतर रहे हैं, this is the high time, तुम भी ट्राई कर सकते हो। तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।